दोस्तों दो हज़ार चौदह में हीरो इंडियन सुपर लीग शुरू होने के बाद न जाने कितने सारे foreigners North East United F C के स्क्वाड में शामिल हुए, लेकिन ज्यादा से ज्यादा foreigners North East United F C के फैंस को उतना इंप्रेस नहीं कर पाया। तो दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि कौन सा ऐसा टॉप टेन फॉरेनर्स है जो North East United F C के तरफ से खेलते हुए हीरो इंडियन सुपर लीग में अपना रंग दिखाने में कामयाब हुए। और उसके साथ साथ मैं आप लोगों को यह भी बताऊंगा कि ये सारे खिलाड़ी फिलहाल कौन सा क्लबों में है। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे और अगर आप सच्चे दिल से North East United F C के फैंस हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर करना और साथ ही साथ चैनल पर अगर नए आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब करने के बाद साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी प्रेस करके रखना। तो चलिए दोस्तों आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर टॉप टेन फॉरेनर्स में से नंबर दस पोजीशन पर जिसका नाम आते हैं वो है दोस्तों कात्सुमी यूजा। तो दोस्तों कात्सुमी यूजा एक जापानीज फुटबॉलर है जो डिफेंसिव मिडफील्ड के पोजीशन में खेलते हैं और उनका एज है इकतीस। दो हज़ार सोलह में इन्होंने North East United F C के तरफ से चौदह मैचेस खेला है जिसमें इनका एक गोल भी शामिल है और आने वाले आई लीग सीजन में ये चेन्नई सिटी एफ सी के तरफ से खेलते हुए नजर आएंगे। और कात्सुमी के बाद नंबर नाइन्थ पोजीशन पर नाम आते हैं सर्जियो पेद्रो का, जो कोकी के नाम से जाने जाते हैं। दो हज़ार चौदह में इन्होंने North East United F C के तरफ से बारह मैच खेला है जिसमें इनका चार गोल और चार असिस्ट भी शामिल है। सर्जियो पेद्रो एक स्पेनिश सेंटर फॉरवर्ड है, इनका एज है छत्तीस और अब ये फुटबॉल से रिटायरमेंट ले चुका है। सर्जियो पेद्रो के बाद नंबर एट पोजीशन पर जिसका नाम आते हैं वो है दोस्तों सिमाओ पेद्रो। सिमाओ पेद्रो एक पोर्तुगीज फुटबॉलर है और उनका प्लेइंग पोजीशन है लेफ्ट विंग और सेंटर फॉरवर्ड। इन्होंने दो हज़ार पंद्रह में North East United F C की तरफ से हीरो इंडियन सुपर लीग में टोटल दस मैचेस खेला है जिसमें तीन गोल और दो असिस्ट भी किया है। फिलहाल सिमाओ पेद्रो का एज है चालीस और आप ये फुटबॉल से रिटायरमेंट ले चुका है। सिमाओ पेद्रो के बाद नंबर सेवन पोजीशन पर जिसका नाम आते हैं वो खिलाड़ी है दोस्तों मेल्सन अल्वेज। इन्होंने दो हज़ार पंद्रह में North East United F C की तरफ से टोटल नौ मैचेस खेला है और उसके बाद ये अपना पुराना I S L club Chennaiyin F C में वापस लौट गए। मेल्सन अल्वेज एक इकतीस वर्षीय ब्राजीलियन सेंटर बैक है और फिलहाल ये बांग्लादेश प्रीमियर लीग का एक क्लब अबोहानी लिमिटेड के तरफ से खेलते हैं। मेल्सन अल्वेज के बाद नंबर सिक्स पोजीशन पर जिसका नाम आते हैं वो खिलाड़ी है दोस्तों वेलिंगटन प्रायोरी। इन्होंने दो हज़ार सोलह में North East United F C की तरफ से टोटल बारह मैच खेला है, लेकिन दोस्तों गोल तो दूर की बात, इन्होंने North East United F C की तरफ से एक असिस्ट भी करने में कामयाब नहीं हुए। उसके बाद ये दो हज़ार अठारह में ट्रांसफर विंडो के दौरान जामशेदपुर एफ सी में आया था और जामशेदपुर एफ सी के तरफ से टोटल नौ मैच खेलकर तीन गोल और दो असिस्ट भी किया था। वेलिंगटन प्रायोरी एक उनतीस वर्षीय ब्राजीलियन मिडफील्डर है और कुछ ही दिन पहले अबोहानी लिमिटेड के साथ इनका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हुआ।
और उसके बाद नंबर फाइव पर जो मौजूद है वो खिलाड़ी है दोस्तों रोमारिक। रोमारिक दो हज़ार सोलह में North East United F C के तरफ से टोटल बारह मैच खेला है, जिसमें उनका दो गोल और एक असिस्ट भी शामिल है। रोमारिक एक आइवरी कोस्ट का डिफेंसिव मिडफील्डर है और इनका एज है छत्तीस और अब ये फुटबॉल से भी रिटायरमेंट ले चुका है। उसके बाद नंबर फोर पर जो खिलाड़ी मौजूद है वो है दोस्तों डैनिलो सिजरियो। इन्होंने दो हज़ार सत्रह अठारह I S L season में North East United F C की तरफ से टोटल अठारह मैचेस खेला है, जिसमें उनका एक गोल और एक असिस्ट भी शामिल है। डैनिलो सिजरियो एक अट्ठाईस वर्षीय ब्राजीलियन स्ट्राइकर है और फिलहाल ये क्लब एटलेटिको जुवेंटस के साथ मौजूद है, जो ब्राजील का ही एक क्लब है। डैनिलो सिजरियो के बाद थर्ड पोजीशन पर एक और ब्राजीलियन का नाम आता है और वो खिलाड़ी है दोस्तों मार्सिनो। इन्होंने अभी दो हज़ार सत्रह अठारह I S L season में ही North East United F C में आया था और North East United F C के तरफ से टोटल सोलह मैच खेलकर चार गोल और एक असिस्ट भी किया है। मार्सिनो एक तैंतीस वर्षीय ब्राजीलियन अटैकिंग मिडफील्डर है और फिलहाल ये ब्राजील का ही एक क्लब क्रिसिउमा फुटबॉल क्लब के साथ मौजूद है। उसके बाद सेकेंड पोजीशन पर जिसका नाम आता है वो खिलाड़ी है दोस्तों एमिलियानो अल्फारो। इन्होंने दो हज़ार सोलह में North East United F C के तरफ से टोटल तेरह मैच खेला है, जिसमें इनका पांच गोल भी शामिल है। उसके बाद दो हज़ार सत्रह से लेकर दो हज़ार उन्नीस तक इन्होंने एफ सी पुणे सिटी के तरफ से टोटल छत्तीस मैचेस खेला है, जिसमें इनका पंद्रह गोल और चार असिस्ट भी शामिल है। एमिलियानो अल्फारो एक इकतीस वर्षीय उरुग्वेन सेंटर फॉरवर्ड है और फिलहाल ये उरुग्वे का एक first division club Liverpool F C के साथ मौजूद है। उसके बाद फर्स्ट पोजीशन पर जिसका नाम आता है वो खिलाड़ी है दोस्तों North East United F C का फैंस का सबसे चहीते खिलाड़ी निको वेलेज। तो दोस्तों निको वेलेज दो हज़ार पंद्रह और दो हज़ार सोलह I S L season में North East United F C के तरफ से टोटल पच्चीस मैचेस खेला है, जिसमें उनका आठ गोल और तीन असिस्ट शामिल है। निको वेलेज एक अर्जेंटाइन स्ट्राइकर है और उनका एज है उनतीस और निको वेलेज फिलहाल पोर्तुगल का एक क्लब बेलेनेंसेस एस ए डी के साथ मौजूद है। उसके साथ साथ दोस्तों मैं आप लोगों को यह भी बता दूं कि Nico Velez North East United F C का सबसे ज्यादा फैन फेवरेट फॉरेनर्स है। और इसके अलावा बार्थेलोमी ओगबेचे का नाम तो लेना ही पड़ता है। लास्ट सीजन में इन्होंने North East United F C के तरफ से बारह गोल किया है और बार्थेलोमी ओगबेचे फिलहाल North East United F C का टॉप हाईएस्ट गोल स्कोरर भी है। और इसके अलावा फ्रेडरिको गैलेगो भी North East United F C का सबसे फैन फेवर खिलाड़ी है और फ्रेडरिको गैलेगो अभी भी North East United F C के साथ मौजूद है। तो दोस्तों इन दस खिलाड़ियों में से कौन सा खिलाड़ी आपको सबसे ज्यादा इंप्रेस किया, आप कमेंट सेक्शन पर कमेंट करके जरूर बताना। तो दोस्तों आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छे लगे तो लाइक जरूर कर देना और चैनल पर अगर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद साथ में जुड़ी बेल आइकन को भी प्रेस कर देना, ताकि हमारा हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए।